पुर्भा मैं, सत्यम कॉंसेट क्लासे से, मैं यहां बायलोजी की टीचर हूँ, मैं यहां बायलोजी की टीचर हूँ, मैं यहां बायलोजी का क्लास लेती हूँ, 10th का एक्जाम खतम हो गया है, तो आप हम लोग 11th की तरफ बढ़ते हैं, आज हम लोग 11th के बायलोजी के स्टेडी उसको सब्सक्राइब करें और और पढ़ने के लिए पुर्णिया में गिर्जाचों के इस जगह है घर्जाचों में हम लोगों का सत्म कॉंसेप्ट क्लासेश के नाम से कोटिंग संस्थान है तो वहां से आप हम लोगों के साथ जूर करके पढ़ाई कर सकते हैं तो ह इंपोर्टेंस उसको देख रहे हैं तो यह जो एलेवंथ का सिलेव से बहुत बच्चे क्या करते हैं कि एलेवंथ को एस्कीप कर जाते हैं और डायक्ट को पढ़ने लगते हैं तो बहुत सारे एक्जाम जो है परामेडिकल है नीट है इसके साथ जो अधर की से भी हम लोग आज इसके साथ हम लोग के जो लाइफ है उसमें भी बाईलोजी का बहुत इंपोटेंस जो हैं खासकर कि को छुमिन हो हम लोग को पढ़ना है न..... चीजों को हम लोगों को 11 में पढ़ना है बस एक सेप्टर हम लोगों को जो रिप्रोड़क्शन है रिप्रोड़क्शन को सिर्फ हम लोगों को पढ़ना है ट्वेल्थ में बाकी हम लोगों को 11 में पढ़ना है तो आज हम लोग स्टार्ट करते हैं स्लेवस एनलाईज करना तो प्लेज वाले उस्टा में और जीव सब्सक्राइब Woah jamu हम लोगों हम लोगों जीव के बारे में पढ़र ना है इसके साथ इस योनीट में चार करन है तो फस्त जो चैप्टर जीव-जगत का बारे में पढ़र नाहे है दूसरा चैप्टर हिंक हम chop omega सारे जीव हैं उनका बरगी करन परना है जैसे हम लोग अपने घर में ही किताब कौपी को एरंज करके रखते हैं किताब को एक तरफ कौपी को एक तरफ या आधर किसी भी वस्तू को एरंज करके रखते हैं उसी तरह से क्या है कि बायलोजी में जीवों का बरगी करन किया गया तो इस चेप्टर के अंतरगत हम लोग जीवों के बरगी करन के बारे में पढ़ेंगे इस तरह हम लोग का थर जो चेप्टर है थर अध्याय में हम लोगों को बनस्पती जगत के बारे में पढ़ना है तो इस पेर पोधे के बारे में हम लोग ऐसे तो जान नहीं सकते सबका नाम याद रखना पॉसिवन नहीं है तो इस तरह से क्या है कि इस अध्याय में बनस्पती जगत में हम लोगों के बनस्पती के बारे में बर्गी करन है और उनके characters के बारे में पढ़ना है fourth chapter है हम लोगों का ये fourth chapter है परानी जगत तो संसार में बहुत सारे जन्तू भी हैं इन जन्तू के बारे में हम लोगों को पढ़ना है उनके classification के बारे में पढ़ना है एक कोस्किय से ले करके बहुकूस के जीवों के बारे में हम लोगों को इस पराणी जगत में पढ़ना है इस तरह से हम लोग का जो फर्स्ट यूनिट है उस फर्स्ट यूनिट में हम लोगों को चार चेप्टर पढ़ना है और college के जो exam होते हैं उसमें 12 marks के question इस unit से पूछे जाते हैं अब हम लोग आते हैं second unit पे तो second unit जो है हम लोगों का वो है पादप एवं परानियों में संदशनात्मक, शंगठन अब क्या है कि संदशना का करने का मतलब हो गया कि हम लोगों के का जो सरीर है उस सरीर का जो संदशना जिस तरह से बना हुआ है उसके संगठन के बारे में परना है कि हम लोगों के सरीर को बनाने में किस किस चीजों की आवशकता हुई है मतलब किस चीज़ से मिलकर के हम लोगों का सरीर बना हुआ है तो पहले पेर पौधों के बारे में फिर प्राणियों के बारे में इस चप्टर के अंतरगत हम लोगों को पढ़ना है तो इसका जो पहला अध्या है पहला अध्या है इसमें हम लोगों को पढ़ना है पुस्पी जो सरीर है तो उसमें जर है तना है पतियां है उसमें फूल पतियां आते हैं तो उनके बारे में हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ना है और इस चैप्टर को हम लोग बौटनी के अंतरगत पढ़ेंगे अब हम लोग आते हैं चैप्टर नंबर 6 पे तो 6 जो चैप्टर है हम लोगों का वो है पुस्पी पादपों का सारी रिकी पुस्पी पादपों का सारी रिकी से मतलब है कि जो वैसे पौधे जिसमें फूल आते हैं उन पौधे के सरीर के अंदर की संदचना उत्तक के बारे में हम लोगों को पढ़ना है उत्तक के बारे में उसके बारे में उसक करो किसलेवस में इनमें तीन एनिमल्स को दिया गया है तीन के बारे में आप लोगों पहरना है कोकरोज, नस्रा हम आर्ट को बैर में इस में पहरना है अब क्या है हम लोगों का जो इस तरह से हम लोगों का जो दो यूनिट है वो खतम होगी आप हम लोग का जो तीसरा यूनिट है वो तीसरा यूनिट तीसरा यूनिट जो हम लोगों का वो है कोशिका के बारेम हम लोग को तीसरा यूनिट में पढ़ना है जिस तरह से हम लोग किसी भी बिल्डिंग को बनाने के लिए सबसे पहले इट की आवश्चता होती है उसी तरह से किसी भी जीव कह सकते हैं पेर पौधा हो या कोई भी जन्तू हो उसको बनाने के लिए सबसे पहले क्या चाहिए तो कोसिका चाहिए तो हम लोगों को ये जो तीसरा इकाई है तीसरा यूनिट है उसमें हम लोगों को कोसिका के बारे में पढ़ना है उसके संरशना के बारे में पढ़ना है कि किस तरह की बनी होती है और इसका काम क्या क्या होता है तो जो हम लोगों का थर्ड यूनिट है उस थर्ड यूनिट मे जो पहला चेप्टर है वो कोशिका जीवन की इकाई है मतलब क्या कि जीवन जो सुरू होता है वो कोशिका से ही सुरू होता है इसमें कोशिका सिध्धान्त के बारे में पढ़ना है और जो कोशिकांगक होते हैं उनके बारे में इस चेप्टर में हम लोगों को पढ़ना है जाय में हम लोगों के शरीर में किस तरह की क्रियाय करते हैं उनके बारे में हम लोग अध्याय नंबर 9 में पढ़ेंगे अगला चैप्टर हम लोगों का दस्मा नंबर है कोशी का चक्र और कोशी का विभादन तो इस कोशी का चक्र में हम लोग यह जो चैप्टर है बहुत इं ने देखेंगे। में। काके तो फों होता है, के बारे की। चौथा यूनित है चौथा यूनित हम लोगों का चौथा यूनित पादब कारी की है पादब सरीर क्रिया बिग्यान है यह जो चौथा यूनित है वो भी बहुत इंपोर्टेंट है चौथा यूनित में हम लोगों को टोटल टोटल हम लोगों को 17 मार्फ के कोश्टन पूछे जाते हैं 17 मार्फ के कोश्टन पूछे जाते हैं और इसमें हम लोगों को पूरे प्लांट के बारे में स्टेडी करना है प्लांट के बारे में स्टेडी करना है प्लांट में क्या क्या होता है सरीर क्रिया बिग्यान मतलब प्लान के सरीर के अंदर सरीर के अंदर जो जो क्रिया होती है हम लोग उसी को हम लोग सरीर क्रिया बिग्यान कहेंगे तो पौधे के अंदर जो जो क्रिया बिग्यान होता है उसके बारे में हम लोग बढ़ाई करेंगे इस चेप्टर के अंतरगत तब हम लोग आते हैं चौथा यूनिट पे यूनिट नमबर फूर जो है हम लोगों का वो है पादप कारिकी का मतलब होता है सरीर क्रियात्मक्ता मतलब हो गया कि हम लोगों के सरीर के अंदर जो क्रियाएं होती है तो यह जो हम लोगों का यूनिट ये पादप कारी की यूनिट के अंदर टोटल हम लोगों को फाइब चप्टर पडने हैं इसका जो पहला चप्टर है वो है पॉधों में परिवधन हम लोग जान रहे हैं कि पौधा क्या है कि पौधे के अंदर जो खाना है पानी है वो एक जगह से दूसरे जगह कैसे जाएंगे तो ट्रांसपोर्ट सिस्टम के बारे में जिस तरह से हम लोग कहीं भी जाते आते हैं तो साइकेल, मर्शाइकेल, बस, ट्रक इस सभी माध्यमों से आते जाते हैं उसी तरह से पौधे में भी तो कोई माध्यम होगा जिसकी वज़ा से पोशक पदार्थ और जो खनीज पदार्थ खनीज लबन हो गये जल हो गये वो एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसपर हो सकें तो हम लोग का जो अध्या एग्यारा है इसमें हम लोग थो पढ़ेंगे पौधे में परिवहन के ऍवारे में लोत थी ऊप्टर नंबर 13 है। इसमें प्रकाश संश के बारे में पड़ना है प्रकास क्लेशन को हम लोग कि पहले से पढ़ते आров हैं लेकिन इसमें थोड़ा सा बिश्तरत अध्यन करना है इसमें जो क्रेश साइकल है ग्राइको जैनोलैसिस है इन समी चीजों के बारे में पढ़ना है प्रकास अंसलेशन के बारे में अध्याए 14 जो है उसमें हम लोगों को पादप में स्वसंद जिस तरह से जन्तु स्वसंद करता है उसी तरह से पेर पुझे पिर पॉधे में भी ब्रदी हार्मोन होते है जार से हम लोगों में होता है तो उस की स्वसी चप्टर में पढ़ेंगे इस तरह से हम लोग का चौथा यूनिट खतम हो गया, अब यूनिट नमबर 5 स्टार्ट होता है, इसमें हम लोग मानव शरीर क्रिया बिग्यान के बारे में पढ़ेंगे, तो मानव शरीर क्रिया बिग्यान में हम लोगों को, टोटल हम लोगों को, पाच्मा यूनिट में टोटल हम लोगों को है इस चेप्टर यह जो है हम लोग का बहुत इंपोटेंट चेप्टर है इसमें पूरे मानव के सरीर के क्रियात्मक्राइबिधी का अध्यन करना है और इसमें कॉलेज के एक्जाम में 17 मार्क्स के 17 मार्क्स के फुशन पूछे जाते हैं तो इसका जो पहला चेप्टर है वो है पाचन एवं अवसोशन हम लोग खाते हैं तो खाना कुछ देरों के बाद पज कातें हैं भूख लग गई तो भूख कहां से लग जाती है खाना खाया वो कहां चला गया तो खाना पज जाता है और उसके और गैसों का बिन में हम लोगों के सरीर में एक अंग से दूसरे अंग तक गैस कैसे जाता है और हम लोग किस क्रियाविधी से सांस लेते हैं इस चीज़ को हम लोग चेप्टर नंबर 17 में पढ़ना है और चप्रिय नमबर जो 18 है उसमें हम लोग कहें सरीर में दर्व और उसका परिसंचरन के बारे में पढ़ना है तो ये जो परिसंचरन है सरीर दर्व का मतलब हो गया कि हम लोगों के सरीर में शरीर में जो ब्लड होते हैं काने का मतलब जो रक्त होता है लाल रक्तकन स्वेट रक्तकन इन सभी चीजों के बारे में इसके साथ साथ जो सिरम वगरा होता है और वो एक जगा से एक अंग से दूसरे अंग में किस तरह से पहुंचते हैं उसके बारे में हम लोगों को पढ़ इसका निसकासन, क्या होता है कि हम लोग फूर को इंक्रेक करते हैं, मतलब भोजन गरहन के वो पच गया, सांस पांस ले लिए, और क्या होता है कि भोजन के पचने के बाद जो हम लोगों के सरीर में आवश्यक तर्तु नहीं रह गए, वो सर्जी पदार्थ बन जाते हैं, और वो हम लोगों के सरीर में बिसले पदार सरीर से बाहर निकलते हैं तो इसका निसकासन किस क्रिया विधी के द्वारा होता है इस सभी चीजों के बारे में हम लोग इस चेप्टर में पढ़ेंगे अब हम लोग आते हैं चेप्टर नंबर 20 पे 20 में हैं हम लोग हम लोगों को अपने बीभीन आवश्कताओं को पूरा करने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाना परता है तो हम लोग एक जगह से दूसरे जगह कैसे चल करके जाते हैं तो चेप्रियर चेफ्टेश नमबर जो 21 है उसमें हम लोगों को तंसरीकार चुँन गया तो हड जाते हैं तो इंचनी चीजों का जो नियंत्रन होता है वो तंत्रिका तंत्र के द्वारा होता है तो हम लोग तंत्रिका तंत्र की किल्याविधी को चैप्टर नंबर 21 में पढ़ेंगे इस तरह से हम लोगों का जो 11 का लास्ट चैप्टर है लास्ट यूनिट का जो लास्ट चैप्टर है वो है रासाइनिक स प्रकार्मोन निकलते हैं और उन सभी छीजों के बारे में हम लोग चैप्टर 22 में पढ़ेंगे जो जैसे हम लोग लोग का पूरा 11 खतम होता है तो ठीक है बच्चों आप लोग से बिदा लेने का मन तो नहीं कर रहा है लेकिन आप लोग हमसे जूरिये ओफलाइन पढ़ने के लिए पुर्णिया में हम लोग का गिर्जा चौक पे संस्थान है सत्यम कॉंसेट क्लासेश के नाम से और ऑनलाइन झालाइन